हेलो फ्रेंट्स वेलकम हैं आपका मारे यूट्यूब चैनल में स्टेंडिंग कमेटी की बैठा खत्म हो चुकी है और मीटिंग में कई सारे मुद्दों पर बात हुई है जिसमें बड़े फैसल लिए गए हैं मीटिंग में महंगाई बत्ता महंगाई राहत पैंसन ओल्ड पै पर फैस्ते लिए गए हैं सभी कर्मचारियों और पैंसन के लिए तो बहुत बड़ी जबरजस्त अपडेट आ रही है इस वीडियो को पूरा लास्त देखिया बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा ये वीडियो आपके काम का बहुत ही जादा होने वाला है बने रही है हमारे स साथ इस वीडियो में लास्त तक और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस राट बटन पर प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथी साथ आप हमारे वीडियो की लेटस्ट नोटिफिकेशन के लिए इस घंटे की निसान को जलूरी हिट कर करमचारियों पैंशनर्स और फैमिली पैंशनर्स के लिए अब न्यूज और इन्पोर्मेशन लाते रहते हैं चलिए आपको लेके चलते हैं उस न्यूज पर आप देख सकते हैं एक मीटिंग हुई 26 फवरी 22 की जिसमें नेशनल काउंसिल स्टाइब साइट की तरब से सभी करमचारियों और पैंशनर्स के लिए इसमें कैसारी बात ते हुई जिनमें कैसारी फिर से मता जलुई तो जिसमें डिये और यूजर के मुद्रैके पर बहुत बड़ी इसमें कापी सारी चीज़े हुई और नैट्डुोटी अलाउंसे बिनाज देरी के अब कर्मचारियों की तत्काल प्रभाव से यह अभी करेंट रेट से तीन इंस्ट्रल्मेंट जो थी वह इंस्ट्ल्मेंट हैं जो इंस्ट्रल्मेंट हैं वो सरकार को प्रवाइड करा देनी चाहिए उसकी बड़ी मांगे आप देख सकते हैं में तोड़ा रहा ह। इस remember, the government of India, without holding any discussion with the staff side, has arbitrarily decided to freeze the three installments of DA due to the central government employees and three installments of DR due to the pensioners for 18 months and that this 18 months increased DA-DR will not be given back to the employees or pensioners. Such type of decision is taken by the government for the first time. DNA allowance is the part of the salary and DR is the part of the pension. This cannot be stopped arbitrarily. आप देसकते हैं, the decision of the government and demand the DADR due from 1-1-2020, 1-7-2020 and 1-1-2021 may please be given in the case of the central government employees and central government pensioners. Immediately, since the government is claiming that the economy of the country has considerably increased, moreover, attention is drawn to the recent judgment of the Honorable Supreme Court dated 8. और इसके आपकरी सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, निकि सरकार ने बोला है कि, जो स्टाप साइट जो है कर्मचारियों की union उन्ने बोला है कि, अब जो है दीरे-दीरे economy भी जो है increase होने लगी है, जिससे सरकार, जिससे कर्मचारियों की मांग है, वो pensioners की मांग है कि जो है कितना आपको कमेंट करें बताई कि कितना DADR आपको प्रोवाइड कराना चाहिए सरकार की तरफ से, और भी कही सारी चीज़ें आप इसमें देख लिए बाकी सारी चीज़ें इसमें, मैं आपको डेटेलें बता दूंगा, दूसरा जो है, एक और बड़ी डिमांड है जो मसपी कि इसमें मा बात कर रहा था आप देख सकते हैं इसमें, डिमांड रिच्ट बादा स्टाफ साइड इन अफ्र दिसक्सन वेरेवर द ऑफिशल साइड है एग्रीट तूपिशन वेरेवर द अफिशल साइड है विदाव डिग अनी इसक्सन विद बिद श्टाप सा अब देख सकते हैं कि बिना जो स्टाप साइड के जो डिसक्सन के बिना जो थर्डे में सीपी है उसको जो चाली सो हंडेट पर है उसमें कई सारी चीजें उनको लेकर उसमें की बड़ी डिमांड है अब देख सकते हैं पॉइंट नमबर फाइब the demand of the staff side for restoration ofkin advance was agreed in the last meeting however no decision has been taken yet in the matter we once again demand that one month basic pay of the employee may be granted as festival advance to be recovered in 10 easy instalment आप देख सकते हैं कि इसमें करमचारिओं के एक commenstart को बेकर बड़ी डिमांड है जिसमें करमचारिओं को जिसमें उन्होंने डिमांड की थी लेकिन अभी तक उस eigenen की बिकिन को करमचार्यों और पंसनाज की लिए इस दिर्मांड की पिसनुवाई हो इसके लिए बनोने डिमांड की है अगर आप देख सकते हैं ल्टी सी से रिगार्डिंग बेस में इसे करमचारी जो नोने पहले से ही ल्टी सी का टिकेट बुक कर लिया था ब्लॉक किया 2018 से 20 के लिए लेकिन वो कोविड-19 महामारी के जो चलते जो है उन्होंने अपने टेंक टिकेट कैंसल करा दिये थे उन सब के लिए भी जो है डिमांड की गई आप आगे इसमें देख सकते हैं और भी कई सारी चीजह है इसमें आप देख सकते हैं आप देख सकते बोल्ट इस रिकवरी एक्सें शुट बी स्टॉपड एंड एस ओलेडी डिमांड़ेट बाइद अश्टाप साइड एन एंडियर सुट बी पेड तो ओल्लॉड इस डिप्लोई इन नाइट डूटी नाइट शेप्ट डूटी बिडवट एनी बेसिक पेस सीलिंग प्रोवाइट कराया जाए और आगे आप देख सकते हैं कई सारी चीजह हैं पॉइंट नमर नाइन देख लिए फुल इंबर्समेंट ऑफ दा मेडिकल ट्रीटमेंट इंकर्ड फोट कोविड नाइटी ट्रीटमेंट अवेल्ड इन दा रिकोगनाज्ट एंपैनल होस्पिट इसमाद किये गाए आप देख सकते हैं इसमें थार along Team और फोटियघ गी है इसमें आप देख सकते हैं जो employees जिनकी death हो गई थी उनका compensation के तोर पर compassionate basis पर अभी तक appointment नहीं किये गए उनके dependent को तो उसके लेकर भी सरकार से जो है है और भी कई सारी इसमें डिमांड थी आप देख सकते हैं इसमें तो सबसे पहले कंप्रीट होने चाहिए सबसे पहले जारी होने चाहिए इसमें कई सारी सब्सक्राइब भी कर लेगा मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में थैंक यू सो मच